Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करें कॉलेज एडमिशन्स को लेके। जो कॉलेज एडमिशन्स हैं वो स्टार्ट है जम्मू एंड कश्मीर में, तो एडमिशन जो कैसे मिलेगी और सीयूईटी का क्या रोल इसमें रहेगा, और बात करें बेस्ट ऑप्शन आप सभी के लिए क्या रहेगा, कॉलेज एडमिशन या कॉम्पिटिटिव की प्रेपरेशन या प्रोफेशनल की प्रेपरेशन क्या करना चाहिए। तो एडमिशन्स ओपन भी आपकी हैं, एडमिशन्स कैसे मिलेंगी और किसकी एडमिशन्स ओपन हुई हैं, क्या सब प्रोसेस रहने वाला है, पूरा इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले बात करें जो आपका सीयूईटी की बात करें, अब उसका जो न्यू रूल्स के अकॉर्डिंग जम्मू एंड कश्मीर में इस ईयर उसका इतना रोल नहीं रहेगा। अगर आपने अप्लाई किया हुआ है आपको तभी भी एडमिशन मिल जाएगी, एग्ज़ाम दिया हुआ है तभी भी एडमिशन्स मिल जाएगी, एग्ज़ाम नहीं भी दिया हुआ है तभी भी एडमिशन मिल जाएगी जम्मू एंड कश्मीर के कॉलेजेस में। अगर आपको जम्मू एंड कश्मीर कॉलेजेस के बाद डायरेक्ट एडमिशन लेनी है तो वो आपका सीयूईटी होना अनिवार्य है। सीयूईटी का आपका रजिस्ट्रेशन और सीयूईटी में अपीयर हुए होने आप ज़रूरी है, ठीक है, और तभी आपको वहाँ पे एडमिशन मिलेगी। जम्मू एंड कश्मीर में अगर आपने जम्मू यूनिवर्सिटी, क्लस्टर यूनिवर्सिटी या कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेनी है, उसमें एडमिशन आपको ट्वेल्थ के मेरिट के बेस पे मिलेगी, ठीक है, ट्वेल्थ के मेरिट के बेस पे मिलेगी। अब बात करें एडमिशन कब से स्टार्ट होगी, वो आपको ऑफिशियल माध्यम से बताते हैं, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। और बात करें बेस्ट ऑप्शन क्या रहेगा, बेस्ट ऑप्शन के लिए प्रोफेशनल कोर्स रहते हैं, जॉब्स की प्रेपरेशन रहती है, या कॉलेज में आप बीए बीएससी कर सकते हो। देखिए प्रोफेशनल कोर्स आपका जो भी रहेगा मिनिमम थ्री से अबव ईयर का ही रहेगा। उस प्रोफेशनल कोर्स को करने के बाद जिसमें इंजीनियरिंग, मेडिकल में कोई या होटल मैनेजमेंट या और कोई मेडिकल में या होटल मैनेजमेंट कर सकते हो, और भी बहुत सारे कोर्सेज मैंने पहले का वीडियो बनाया उसको देख सकते हो। और बात करें उसका जो आपको पैकेज रहेगा, मिनिमम भी बात करें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका पर मंथ रहेगा, ठीक है, यानी कि थ्री लाख पर एनम आपका कोर्स का उसका रहेगा ही रहेगा, जो आपको पैकेज मिलेगा अच्छा सा। उसके बाद बात करें अगर गवर्नमेंट जॉब्स की प्रेपरेशन करते हो, वो भी आपके लिए एक अच्छी सिक्योरिटी है। जितनी देर आपने कॉलेज करना है उतनी देर आप प्रेपरेशन भी साथ साथ करते रहिए, नहीं तो आप एडमिशन डिस्टेंस मोड इग्नू से ले सकते हो, वहाँ से आपकी जो कॉलेजेस है वो भी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाएगा और साथ साथ में आपकी जॉब्स की प्रेपरेशन भी हो जाएगी। तो इन सब में आप देख सकते हो। अब बात करें एडमिशन्स को लेके क्या प्रोसेस है, वो आगे बढ़ते हैं। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको सारे के सारे important update time to time मिलते रहें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के इस पार्ट को।
तो जहाँ पे बात करें जो एडमिशन्स को लेके, जो बोपी है, यानी कि जेके BOPE Jammu and Kashmir board of professional entrance examination की बात करें बोपी की, तो admission to the bachelor of engineering and technology course in government private college institution of UT J and K. तो जहाँ पे बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग में आपकी जो एडमिशन्स की बात करें, नोटिफिकेशन नंबर 22 है बोपी का दो चार दो हज़ार तेईस का, और उसमें जो परस्यूएंट बात करें बीस पाँच दो हज़ार तेईस को, जिसमें टेक्नोलॉजिकल कोर्स के अकॉर्डिंग जिन कैंडिडेट ने जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन पे जो आपका मेरिट रहा टेन प्लस टू आपने क्वालिफाई किया होना चाहिए, और वो कैंडिडेट्स जिन्होंने अपने marks card, further the applicant हुआ fail to upload their marks card due to non declaration of their result, जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ था उस समय उन्होंने फॉर्म लगाया था, वो अपने जहाँ पे एडमिट सॉरी रो मतलब कि मार्कशीट को जहाँ पे सबमिट कर सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन, और advise to visit the BOPI website regularly uploading of the marks card, उनको अपने मार्क्स कार्ड जहाँ पे डालने पड़ेंगे। और जो अदर कंडीशंस हैं एलिजिबिलिटी को लेके वो सेम रहने वाली हैं, और जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बोपी की साइट पे मिलेगी। तो जहाँ पे बात करें जो इंपॉर्टेंट है submission of bachelor of engineering technology course in government या किसी भी एडमिशन जो बैचलर आपकी होगी, जो भी आपका एंट्रेंस मेरिट हुआ है उसी के बेस पे आपकी बोपी बैचलर इंजीनियरिंग गवर्नमेंट या प्राइवेट में होगी। तो जिसमें आपने अगर ट्वेल्थ का पहले फॉर्म अपडेट नहीं किया वहाँ पे आप फॉर्म अपडेट कर सकते हो। और डीयू की बात करें चौबीस से एडमिशन स्टार्ट है, और बोपी में भी आपकी एडमिशन जो स्टार्ट है प्रोफेशनल इंजीनियरिंग में, आप इधर अपनी एडमिशन जो स्टार्ट करा सकते हो, ठीक है, ट्वेंटी फोर से। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए।